Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज यानी कि नाइन्थ दिसंबर के हमारे stocks in news हैं Mahindra & Mahindra और HCL। Mahindra & Mahindra ने Reliance BP Mobility के साथ Electric Vehicle के प्रोडक्ट और सर्विसेज के लिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि MoU अनाउंस किया है और वहीं HCL ने एक Germany के कोऑपरेटिव बैंक के साथ मिलकर के एक Germany की IT consulting फर्म को एक्वायर करने का अग्रीमेंट साइन किया है। तो ये दोनों ही टॉपिक हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या इन कंपनीज के share हमें करंट प्राइस पे लेने चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें Mahindra Group की, तो इन्होंने Reliance BP Mobility Limited, जो कि रिलायंस और ब्रिटिश पेट्रोलियम का एक जॉइंट वेंचर है रिटेल फ्यूल बिजनेस में, और ये Jio-bp के ब्रांड के अंडर ऑपरेट करता है। इनके साथ कल यानी कि 8 दिसंबर को एक non binding memorandum of understanding यानी कि MoU को अनाउंस किया है, जिसके अंतर्गत ये EV प्रोडक्ट और सर्विसेज को एक्सप्लोर करेंगे। और ये MoU के under Jio-bp charging solution evaluate करेगा Mahindra के व्हीकल्स के लिए, जिसमें कि थ्री व्हीलर्स होंगे, इनके फोर व्हीलर्स, क्वाड्रीसाइकिल्स और स्मॉल कमर्शियल व्हीकल। और इसमें जो Mahindra के कैप्टिव फ्लीट्स है और जो लास्ट माइल मोबिलिटी लॉजिस्टिक्स के लिए यूज करते हैं उनको भी कवर किया जाएगा। तो इस पार्टनरशिप के अंतर्गत ये दोनों ही कंपनीज देखेंगे कि EV के जो प्रोडक्ट और सर्विसेज हैं उसको कैसे और मजबूत बनाया जाए। आप ये देख सकते हैं इस पिक्चर में जियो का एक मोबिलिटी स्टेशन, इस टाइप से इनका पेट्रोल पंप आप बोल सकते हैं कि ऑपरेट करते हैं। और अगर बात की जाए कि भाई इस MoU के अंडर ये दोनों कंपनीज क्या-क्या एक्सप्लोर करेंगी, तो जो Jio-bp स्टेशन ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं उनके अलावा ये देखा जाएगा कि Mahindra Group और जो इनकी चैनल पार्टनर लोकेशंस हैं वहां पर क्या मोबिलिटी स्टेशन, EV चार्जिंग और स्वैपिंग पॉइंट्स को सेटअप किया जा सकता है। अभी Jio-bp ने पीछे महाराष्ट्र में अपना पहला मोबिलिटी स्टेशन को लॉन्च किया है, जहां पे मल्टीपल फ्यूल चॉइसेस हैं, वहां पे EV चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर भी प्रोवाइड किया गया है, रिफ्रेशमेंट सेंटर वगैरह हैं। और इसके अलावा दोनों ही कंपनीज ये भी देखेंगे कि मोबिलिटी एज ए बिजनेस और battery as a services business को भी एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगी। यहाँ पर आप व्हीकल को और बैटरी को ओन किए बिना आप लीज पे ले सकते हैं। और अगर बात की जाए तो अभी Electric Vehicle जिसका कि बहुत ज्यादा उस पे जोर दिया जा रहा है, फिर भी अभी वो लेस देन ए परसेंटेज है अगर ओवरऑल व्हीकल सेल्स की बात की जाए भारत में। और जियो और Mahindra दोनों का ही फोकस Electric Vehicle पे है। जियो ने ऑलरेडी अपनी जो चार्जिंग और बैटरी स्वैपिंग फैसिलिटीज हैं वो Electric Vehicle के लिए प्रोवाइड करनी शुरू कर दी हैं। और वहीं Mahindra भी इस पर्टिकुलर Electric Vehicle बिजनेस के लिए फंड रेजिंग को सोच रहा है और वो इसको एक सेपरेट बिजनेस यूनिट की तरह कार्व आउट करने का प्लान कर रहे हैं। और कंपनी का मानना है कि 2027 तक जितने भी व्हीकल बिकेंगे उसमें से 20 परसेंट Electric Vehicle हो सकते हैं, तो ये वहां पे जल्दी से जल्दी इसमें घुसना चाहते हैं। ओवरऑल अगर समराइज किया जाए तो दोनों ही कंपनीज का जो एम है वो ये है कि जो ईवी एडॉप्शन है उसको थोड़ा फास्ट किया जाए इंडिया में, क्योंकि आज भी लोग थोड़ा सा घबराते हैं कि भाई पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उनको रेंज एंजाइटी होती है कि भाई अगर गाड़ी लेकर के अगर उनको दूर जाना है और बीच में चार्जिंग की जरूरत है तो वो प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस सबको वो सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रही हैं दोनों कंपनीज। और उनका अल्टीमेटली लाइक ये प्लान है कि ये कस्टमर को बहुत ज्यादा कन्वीनियंस हो। जैसे आज की डेट में आप पेट्रोल व्हीकल के लिए क्या करते हैं कि आपको टेंशन नहीं है कि पेट्रोल स्टेशंस अवेलेबल हैं जहां आप मिनटों में पेट्रोल भरवा सकते हैं। ऐसे ही ये कुछ स्वैपिंग स्टेशन की बात कर रहे हैं बैटरी के लिए, जहां पे कि आपकी डिप्लीटेड जो भी बैटरी आप लेके जाइए, आपको कुछ मिनटों में ही जो नई फुल्ली चार्ज बैटरी से रिप्लेस करा लीजिए। तो ऐसे स्टेशंस के लिए भी ये बात कर रहे हैं। तो दोनों ही कंपनीज मिलकर ये देखेंगे कि कैसे Electric Vehicle के एडॉप्शन को फास्ट किया जा सके और कैसे कस्टमर्स को बेटर सर्विसेज देने के लिए ज्यादा से ज्यादा सर्विसेज और प्रोडक्ट के बारे में सोचा जाए। और अब अगर बात करें हमारी सेकंड कंपनी न्यूज यानी कि HCL की, तो HCL और apoBank जो कि लार्जेस्ट कोऑपरेटिव प्राइमरी बैंक है Germany में, इन्होंने Atruvia AG के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है और इस एग्रीमेंट के अंतर्गत ये उनकी IT consulting company gbs को एक्वायर करेंगे। ओवरऑल ट्रांजैक्शन माना जा रहा है कि 99,000 यूरो की है और इस डील को जनवरी 2022 तक क्लोज करने की कोशिश की जाएगी। हालांकि इसमें जो भी रेगुलेटरी अप्रूवल है वो देखना होगा कि उसमें कितना टाइम लगता है। और जब ये डील कंप्लीट हो जाएगी तो HCL जो gbs में 51% हिस्सा ओन करेगा और apoBank 49% हिस्सा ओन करेगा। ऑलरेडी apoBank की 10% शेयर होल्डिंग है gbs में। ये एक ऑल कैश ट्रांजैक्शन होगी और इनको जर्मन फेडरल कार्टेल ऑफिस से क्लियरेंस अप्रूवल चाहिए होगी इस मर्जर के लिए। और इसके अलावा बात की जाए कि भाई HCL को इससे क्या फायदा होगा, तो इस एक्विजिशन से जो HCL को एक्सेस मिलेगा जर्मन की जो कोऑपरेटिव बैंकिंग सेक्टर है, जहां पे लगभग जो ओवरऑल रिटेल फंड्स हैं 30% उसमें से इनके कोऑपरेटिव बैंकिंग सेक्टर में आते हैं। तो इससे ओवरऑल HCL को अपनी जो सर्विसेज है, IT expertise बढ़ाने का मौका मिलेगा Germany में। HCL टेक्नोलॉजी के ऑलरेडी 8 ऑफिसेज हैं Germany में, इनका रीजनल हेडक्वार्टर इशबॉर्न में है और इनके लगभग 1800 एम्प्लॉइज हैं। और ये जो डैक्स 40 होता है, DAX 40, जैसे कि हमारा निफ्टी 50 है, वहां पे 50 भारतीय टॉप कंपनीज आती हैं, ऐसे ही Germany की जो 40 टॉप ब्लू चिप कंपनीज हैं वो DAX 40 में आती हैं। तो उसमें से ये 40 कंपनीज में से 18 को ऑलरेडी HCL आज की डेट में सर्व कर रहा है।
और अब अगर बात की जाए कि क्या करंट प्राइस पे हमें HCL का share लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो इन्होंने तीन साल में 144% की बहुत ही अच्छी रिटर्न दी है। इस साल में इनकी रिटर्न 36% है, जो कि ठीक ठाक कही जा सकती है। हालांकि पिछले तीन महीने से इनका share बिल्कुल भी नहीं चला है, इन्होंने लगभग डेढ़ परसेंट की नेगेटिव रिटर्न दी है। और अगर ब्रोकरेज हाउस रिपोर्ट्स की बात करें तो नवंबर एंड में उन्होंने जो इसका टारगेट दिया था वो लगभग 1400 1430 के आसपास था। और अगर हम टिकर टेप के Predictive एनालिसिस को देखें तो उनका भी जो एवरेज टारगेट प्राइस है वो 1384 के आसपास आता है, हायर साइड पे 1691 और लोअर साइड पे 880। जो कल की क्लोजिंग हुई है वो 1172 के आसपास हुई है, तो हम ये कह सकते हैं कि अभी अपने एवरेज प्राइस से काफी नीचे पे अवेलेबल है, तो इसकी प्राइसिंग काफी अट्रैक्टिव है। और अगर हम इसका फंडामेंटल्स और पीयर्स एनालिसिस देखें तो एक लार्ज कैप कंपनी है, तीन लाख अठारह हजार करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी रेशो और पीबी रेशो देखें तो वो इसके वैल्यूएशन को बहुत ही अट्रैक्टिव बनाती है, इनके पीयर्स के कंपैरिजन में सबसे अट्रैक्टिव है। रिटर्न ऑन इक्विटी काफी अच्छी है, 19% की, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है। तो अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन पूछी जाए तो मुझे लगता है कि share डेफिनेटली आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। और जैसे कि मैं हमेशा IT के मामले में बोलता हूँ कि पांचों ही कंपनीज बहुत ही अच्छी हैं और आपकी किसी ना किसी परसेंटेज में मे बी 20% ईच, या TCS और Infosys वो बड़ी कंपनी है, वहां पे आप ज्यादा करना चाहते हैं तो वहां पे 30-30 और बाकियों में आप रिमेनिंग पोर्शन डाल सकते हैं। बट ये पांचों ही कंपनीज आपके पोर्टफोलियो में होनी चाहिए। और बात की जाए अगर इस न्यूज़ की तो शॉर्ट टर्म में ये एक न्यूज़ अच्छी है, तो हो सकता है कि आज इनका share पॉजिटिवली रिएक्ट करे, but medium to long term के लिए आप इसमें 20 से 40 से 45% की रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर सब चीजें ठीक रहती हैं, तो ये आप कंसीडर कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो के लिए। तो अब अगर हम वापस M&M पे आए और ये बात करें कि क्या इसका share हमें करंट प्राइस पे लेना चाहिए, तो सबसे पहले अगर हम इसकी पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो एक साल में इन्होंने 11.5% की रिटर्न दी है और इसमें से मेजोरिटी रिटर्न इनकी पिछले तीन महीने में आई है। और हालांकि पिछले एक महीने से इनका share चला नहीं है, 2% के आसपास की नेगेटिव रिटर्न दी है। और अगर हम ब्रोकरेज हाउस रिपोर्ट्स की बात करें तो 10 नवंबर के आसपास प्रभुदास लीलाधर और मोतीलाल ओसवाल ने जो रिपोर्ट पब्लिश की थी उन्होंने टारगेट 1060 और 1150 दिए थे, यानी कि ऑन एन एवरेज हम 1100 1105 मान सकते हैं। और वही टिकर टेप का Predictive एनालिसिस भी यही कहता है कि इसका एवरेज प्राइस 1106 के आसपास होना चाहिए, हायर साइड पे 1300 और लोअर साइड पे 640 के आसपास। तो जो आ, कल की क्लोजिंग हुई है वो 841 पे हुई है, तो हम ये कह सकते हैं कि अभी अपने एवरेज प्राइस से काफी नीचे पे अवेलेबल है और इनकी भी प्राइसिंग काफी अट्रैक्टिव है।
और अगर इसके फंडामेंटल एनालिसिस देखा जाए तो एक लार्ज कैप कंपनी है, एक लाख करोड़ से ज्यादा का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, पी रेशो और पीबी रेशो अच्छा लगता है, यानी कि वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी इनकी थोड़ी लोअर साइड पे है, बट अगेन अगर फ्यूचर की बात की जाए तो टाटा मोटर्स की तरह ही ये भी Electric Vehicle पे काफी फोकस कर रहे हैं, one of the top initial starter हैं। तो आने वाले टाइम में अगर Electric Vehicle की ग्रोथ एज पर प्लान होती है तो इनको काफी फायदा होगा और इनकी री रेटिंग हो सकती है। तो मुझे लगता है कि आज की न्यूज के बेसिस पे भी ये पॉजिटिवली रिएक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म की बात की जाए तो ये यहाँ से 30 से 50% की रिटर्न एक से दो साल के अंदर आपको दे सकते हैं। तो डेफिनेटली ये भी share आपके पोर्टफोलियो में कंसीडर करने लायक है। और हमेशा की तरह वीडियो क्लोज करने से पहले मैं डिस्क्लेमर दूंगा कि अगर आप किसी भी share में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए, उसके बाद अगर आप कंफर्टेबल होते हैं तभी आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.